इस बिल्डिंग के आर्किटेक्ट बिमल पटेल ने डिजाइन किया। इस बिल्डिंग के जो डिजाइनर थे बिमल पटेल, बिमल पटेल ने डिजाइन किया है। बिमल पटेल ने नए संसद भवन का आकार त्रिकोणीय रूप में दिया है। जो नया संसद भवन है ये त्रिकोणीय रूप में है, ट्रायंगल शेप में। पुराना वही संसद भवन जो था वो गोलेकार में था, गोले में। नए नए संसद भवन को यह आकार इसलिए दिया गया है क्योंकि हर एक धर्म का त्रिकोणमिति बहुत महत्व है, इसलिए इसको त्रिकोणीय आकार दिया क्योंकि हर धर्म में त्रिकोण का बहुत महत्व है। नए संसद भवन को तिकोने कार में बनाया गया है। इसमें चार मंजिलें, इसमें चार मंजिलें हैं। इसमें चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर में बना है। ये जो बना है चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर में बना हुआ है। नए संसद में तीन दरवाजे हैं। इसमें तीन दरवाजे, तीनों का अलग अलग नाम है। इन्हें पहले पहले दरवाजे को ज्ञान का द्वार कहा जाता है, दूसरे को शक्ति का द्वार, तीसरे को कर्म का द्वार। इन ती, इन तीनों दरवाजों का ज्ञान का द्वार, शक्ति का द्वार और कर्म का द्वार नाम दिया गया है। नए संसद भवन में लोकसभा की आठ सौ अट्ठासी सीटें जबकि राज्यसभा की तीन सौ चौरासी सीटें। इसमें इतनी जगह है कि दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाए तो सभी सदस्य आ जा आ सकते हैं। इसमें इतनी जगह है कि दोनों राज्यसभा और लोकसभा दोनों के एमपी आए तो इसमें बैठ सकते हैं, क्योंकि लोकसभा में आठ सौ अट्ठासी सीटें हैं और राज्यसभा में तीन सौ चौरासी सीटें हैं। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के दौरान लोकसभा में ही बारह सौ बहत्तर से ज़्यादा एक साथ बैठ सकते हैं। जब दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होगी तो लोकसभा में ही बारह सौ बहत्तर से ज़्यादा एमपी बैठ सकते हैं एक साथ। तो ये इंपॉर्टेंट था कुछ डिटेल्स में। अब हम क्वेश्चन देखते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं वो देखते हैं। 28 मई 2023 को भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन किसने किया? तो भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। इन्होंने 28 मई को वीर सावरकर जी की जयंती पे किया है। प्रधान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद की आधारशिला कब रखी थी? तो नए संसद की आधारशिला रखी गई थी 10 दिसंबर 2020 को। इसका राइट आंसर है 10 दिसंबर 2020। नए संसद भवन का डिजाइन किस कंपनी ने तैयार किया था? तो नए संसद का डिजाइन तैयार किया था एचपीसीएल डिजाइन्स ने। एचपीसीएल डिजाइन ने नए संसद भवन का डिजाइन किया था तैयार। नए संसद के डिजाइन गुजरात की आर्किटेक्चर फर्म एचपीसी डिजाइन ने तैयार किया है। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन का निर्माण किस कंपनी ने किया है? तो नए संसद भवन का निर्माण किया है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड कंपनी ने। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन का आकार कैसा है? तो नए संसद भवन का आकार त्रिकोणीय है, ट्रायंगल शेप में। पुराने संसद भवन का जो आकार था वो गोली में था, लेकिन नए संसद भवन का आकार त्रिकोणीय है, ट्रायंगल शेप में है।
अगला क्वेश्चन है, भारत का नया संसद भवन कहाँ स्थित है? तो भारत का नया संसद भवन नई दिल्ली में, पुरानी संसद भवन के सामने ही बना हुआ है नया संसद, और ये नई दिल्ली में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन का मुख्य वास्तुकार कौन है? तो नए संसद भवन का मुख्य वास्तुकार है बिमल पटेल। इन्होंने ही वास्तु मतलब इन्होंने ही वो किया है डिजाइन, बिमल पटेल ने ही। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवनिर्मित संसद भवन के उद्घाटन के समय लोकसभा की सीट के बगल में क्या रखा है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने नवनिर्मित संसद भवन के उद्घाटन के समय लोकसभा के अध्यक्ष की सीट के बगल में संगोल रखा है। अब ये संगोल क्या है, आइए अब इसके बारे में डिटेल्स देखते हैं। नए संसद भवन में रखा जाने वाला संगोल की कहानी वास्तव में भारत की आज़ादी और देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से जुड़ी हुई है। ये संगोल जो है भारत की आज़ादी से जुड़ी हुई है और इसको प्राप्त किसको हुआ था? प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के, जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। इनको दिया था लॉर्ड माउंटबेटन ने। अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत को आज़ादी दी जा रही थी, उस समय ब्रिटेन से भारतीय नेताओं को सत्ता के हस्तांतरण के रूप में राजदंड, जिसको संगोल कहते हैं, संगोल तत्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू को दिया गया था। जब भारत आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, तब भारत के प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, इनको दिया गया था संगोल और लॉर्ड माउंटबेटन ने दिया था। इसका अभिप्राय यह था कि अब ब्रिटेन के हाथ में भारत का सत्ता नहीं है, अब भारत आज़ाद हो चुका है। इसमें संगोल में एक नंदी भगवान की मूर्ति लगी है और इसका अभिप्राय था न्याय, न्याय का प्रतीक है वो। और ये संगोल जो है चोल वंश का माना जाता है, संगोल जो है चोल वंश का माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन का निर्माण किस परियोजना के तहत हो रहा है? तो नए संसद भवन का निर्माण सेंट्रल विस्टा पूर्ण विकास योजना के तहत हो रहा है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन का क्षेत्रफल लगभग कितना है? तो नए संसद भवन का क्षेत्रफल लगभग पैंसठ हजार स्क्वायर मीटर है। इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नए संसद में लोकसभा के लिए कितनी सीटें हैं? तो नए संसद में लोकसभा के लिए आठ सौ अट्ठासी सीटें हैं। लोकसभा चैम्बर राष्ट्रीय पक्षी मोर की थीम पर आधारित है। लोकसभा का जो चैम्बर है वो राष्ट्रीय पक्षी जो है हमारा मोर, उसकी थीम पे बना हुआ है। नए नए संसद भवन में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो नए संसद भवन में राज्यसभा की सीटें हैं तीन सौ चौरासी, इसमें तीन सौ चौरासी सीटें हैं। राज्यसभा चैम्बर को राष्ट्रीय फूल कमल की थीम पर तैयार किया गया। जैसे लोकसभा को राष्ट्रीय पक्षी मोर की थीम पर किया गया है तैयार, वैसे ही राज्यसभा के चैम्बर को राष्ट्रीय फूल कमल की थीम पे बनाया। नए संसद भवन को बनने में लगभग कितने रुपए का खर्च आया? तो नए संसद भवन को बनने में लगभग बारह सौ करोड़ रुपए का खर्च आया है।
अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन के उद्घाटन पर कितने रुपए का सिक्का जारी किया गया? तो नए संसद भवन के उद्घाटन पर पचहत्तर रुपए का सिक्का जारी किया है प्रधानमंत्री मोदी जी ने। ये विशेष सिक्का है, अगर कोई सिक्के का शौकीन है तो इसको रख सकता है अपने पास में, डेली यूज़ के लिए नहीं, जैसे हम ज़रूरी यूज़ करते हैं सिक्के तो ऐसा यूज़ के लिए नहीं है। और इस सिक्के की दाम पचहत्तर रुपये नहीं है, गवर्नमेंट निर्धारित करेगी तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार, उस हिसाब से इसका प्राइस होगा। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन की कितने मंजिला इमारत है? तो नए संसद भवन की जो मंजिला इमारत है चार, चार मंजिले का है नया संसद भवन। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन में संयुक्त सत्र का आयोजन कहाँ होगा? तो नए संसद भवन में संयुक्त सत्र का आयोजन हो, होगा लोकसभा हॉल में होगा, जिसका बारह सौ बहत्तर सीट है। अगला क्वेश्चन है, संसद भवन में संयुक्त सत्र के लिए कितने सीटें वाला बृहद हॉल बनाया गया है? तो जैसा कि मैंने बताया आपको बारह सौ बहत्तर सीटें के लिए हॉल बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन में कितने समिति कक्ष का निर्माण किया गया है? तो नए संसद भवन में छह समिति कक्ष का निर्माण किया गया है। तो इसका राइट आंसर है छः। अब हम पुराने संसद से कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। पुराना संसद भवन कब बनकर तैयार हुआ था? तो पुराना संसद भवन 1927 में बनकर तैयार हुआ था। पुराने संसद का शिलान्यास 12 फरवरी 1921 में हुआ था। इसका निर्माण कार्य करीब छः वर्ष तक चला था। 1900 इसका जो निर्माण स्टार्टिंग हुआ था 1921 में, इसका मतलब निर्माण कब से कब छः वर्ष तक हुआ था। 1927 में बनकर तैयार हुआ था। अगला क्वेश्चन है, पुराने संसद का उद्घाटन किसने किया था? तो पुराने संसद का उद्घाटन किया था लॉर्ड इरविन ने। इसका राइट आंसर है लॉर्ड इरविन। पुराने संसद का डिजाइन किस ब्रिटिश वास्तुकार ने तैयार किया था? तो पुराने संसद का डिजाइन तैयार किया था एडविन लुटियंस ने और हर्बर्ट बेकर ने। तो इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त दोनों। अगला क्वेश्चन है, पुराने संसद में लोकसभा की सीटें कितनी थी? तो पुराने संसद में लोकसभा की सीटें पाँच सौ तिरालीस सीटें थी। अगला क्वेश्चन है, पुराने संसद भवन में राज्यसभा की कितनी सीटें थी? तो पुराने संसद में राज्यसभा की सीटें जो थी वो थी तो 250 सीटें थी। इसका राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संसद का गठन का प्रावधान है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 79 में संसद का गठन का प्रावधान है, आर्टिकल 79 में। अगला क्वेश्चन है, भा, भारतीय संसद के कितने अंग हैं? तो भारतीय संसद के तीन अंग हैं। पहला है राष्ट्रपति, दूसरा लोकसभा और तीसरा राज्यसभा है। भारत में संसदीय व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो भारत में संसदीय व्यवस्था जो है वो ब्रिटेन से ली गई है। तो संसद से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं मैंने करा दिया। अब लास्ट में तीन क्वेश्चन है आपके टेस्ट के लिए। पहला क्वेश्चन है, नए संसद भवन का उद्घाटन किसने किया? दूसरा है, राज्यसभा में कितनी सीटें हैं? और तीसरा क्वेश्चन है, नए संसद भवन का वास्तुकार कौन है? तो अगर वीडियो पसंद आए तो आप लोग चैनल को शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you everyone.